हाई फ्रिवन कैसे हैं आप लोग तो आज मैं शेयर कर रहे हूं आप सभी के साथ में इदुल अज़ा स्पेशल मटन कढ़ाई की रसेपी से आप जरूर ट्राइ कीजिएगा इसका टेस्ट बहुत ही लाजवाब होता है और इसको बनाना बहुत असान है बहुत ही कम मसालों के ओड़ के लिए और इसके साथ इसमें डाले आप 3-4 बड़ी प्यास इस तरह से मैं ने स्लाइस में काटकर डाली है और इसके साहती साला वश किया हुआ जो मटन इसके उपर लगादे देना है यहां पर जो मिग्स पीसे सितमाल होते हैं इसका टेस्ट अच्छा अच्छा द तो यह पूरा ही जाल देना है। यह साथ में पूरा ही तुमाटर थे साथ में हमें नमक डेना है। अब थे में अपने दाल यह हमीने हैं। तो तकरीबन यहां पे इस डिश में मतन जो बन रही है इसमें टमाटर और प्यास जादा रेशियो में रहता है और बस जो मेजरमेंट्स मैंने आपको बताई हैं उस तरह से रखिएगा एक बर डिस्क्रिप्शन पॉक्स भी जरूर चेक कर लिजेगा मेजरमेंट्स लिखी हुई है तो यह सारे चीज़ें डालने के बाद में इसमें अभी हमें एक कप पानी डालना होगा यह चाय की कप से मैंने इसमें पानी डाली है पानी इसमें बहुत कम ही जरूरत पड़ेगा क्यूंकि प्यास का अपना मौशर होगा मतन के अपने मौशर होगे टमाटर भी पानी तो अभी क्या करना है हातों से या फिर काप आपकी स्पून से इससे जो लेसन की कलिया है जो हमने डाली थी पूरा वह निकाल लीजिए उसको ठंडा होने दीजिए और साथ में जो टमाटर है उसकी स्किन भी इसमें अलग हो जाती है तो दिखरी है वह अब यहां में नेक्स् अची आती है और खड़ाई मतन का फ्लेवर बहुत अच्छा आता है तो पीसे वे ना लेकर आप इस तरह से खड़े लीजिए और इसको रोस्ट कर लीजिए कुछ सेकंड रोस्ट करने के बाद में इसमें आदे चमच गोल मिर्च यानि की काले मिर्च का दाना डालिए और अच्छ से डाल कर भून लीजिए यहां पे जो फ्रेश मसालों को कूट कर या ग्राइंड करकर जो पाउडर बना कर हम इस्तेमाल करते हैं उससे डिश में चार चान लग जाती हो और बहुत जबरदस कड़ाई मतन तयार होती है यहां पे जब यह मसाला जो भूंसा गया है तो इसमें कुछ मैं साताट काजू डाल रही हूं साबुत काजू है और डाल कर मैं इसे भी भून ले रही हूं काजू से बहुत यह अच्छा फ्लेवर आएगा क्रीमी टेक्शर देगा हमारे सालन को तो यह सारा सूखा मसाला जो कि हमने रोस्ट किया है इसे अब ग्रैंड दो तेज पत्ता और अद्रक का पेस्ट मैंने डाला है और डाल कर जब यह मसाला भून गया तो इसमें मैं सारा जो हमने बॉयल किया था मतन मसालों के साथ में इसमें ट्रांस्फर कर देना है जैसा कि आप देख सकते होंगे यहां पे मतने बहुत जादा पानी है तो बस इस इसे तरह से हमें वहाले नियुक्ते किवा लावश्य गाड़ी और नियुक्त इसमें मैं और चौन बशाण जकन आफिसान से इसमें मिन घंका लावी यहां कुमादा पानी गाड़ी गाडी होती जाएँ डाल कर अब फाइनली हमें इसे बहुत से मिलाना है जिससे टमाटर विगेरा घुल जाएगा इसमें गला हुआ तो अल्रेडी है प्याज विगेरा मशी हो जाएगा और बिल्कुल अच्छी सी ग्रेवी बन जाएगी जाता है तो बस यहां पे यहमसाला डाल कर अच्छी से अपको मिलाना है और जैसं जब देका है अंच्छी जेशा जाए तो आप देखूंचे मिनट बाद मैं आपको दिखारी हूं मसालों चीज가지고 करने के मिल्कूल तेखिऊ जाएं प्लेवी में 여기에 तो यहां पर बस लास्ट में हमें कुछ और चीज एड़ करनी है जो इस डिश को और बहुत जादा इनांस करेगी इसके फ्लेवर को और जान ला देगी इस डिश में तो यहां पर जब यह मसाला अच्छ से भुन गया है ग्रेवी से टेक्शर हो गई है तो अब मैं इसमें डा तो लगतार बस इस तरह से हमें भून लेना है और तब तक भूनना है जब तक तेल सर्फस पे नजर ने आने लगे तो लिट से धक्करी मैंने भूना है इसे और यह देखें बहुत ही जबरदर्श शांदर हमारी यह लाजवाब मटन कड़ाई रेडी हो गई है कलर देखें कर सकते हैं बहुत अच्छी लगती है एक बर ट्राइ जरूर कीजिएगा इस इत पर इसे जरूर बनाएगा तो आपको मेरी रेसिपी पसंद आई होगी अगर वीडियो अच्छी लगी तो एक बर लाइक और शेयर जरू कर दीजिएगा चैनल पे नहें तो रेसिपी ट्राइ कीजिएगा और कैसी बनी में ज़रूर बिताईगेगा चैनल फिर मिलती हो मैं नेक्स ताम एक नए इंट्रस्ट्रिम और बहुत असान रेसिपी लेकर तब तक अपना ख्याल रखें दूआ हुमियाद रखिएगा थैंक्स पो वोचिएगा थैंक्स पोच